Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे एसएसबी और बीपीएससी की दो बड़ी भर्तियों के बारे में, जिसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए हम फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम एसएसबी नई भर्ती 2023 डिटेल्स चेक करेंगे। अगर हम नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो हमारा नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है। अगर हम नेम ऑफ पोस्ट की बात करें तो हमारा name of post head constable post के लिए भर्ती निकाली गई है। अगर हम नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो हमारा नंबर ऑफ पोस्ट 914 पदों के लिए भर्ती रखी गई है। अगर हम एप्लीकेशन स्टार्ट डेट की बात करें तो हमारा एप्लीकेशन स्टार्ट डेट 20 मई 2023 से स्टार्ट कर दिया गया है। अगर हम लास्ट डेट टू अप्लाई की बात करें तो हमारा लास्ट डेट टू अप्लाई 18 जून 2023 रखा गया है। अगर हम जॉब लोकेशन की बात करें तो हमारा job location all over India रखा गया है, यानी इंडिया के सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम एसएसबी नई भर्ती 2023 Age लिमिट की बात करें तो मिनिमम Age लिमिट हमारा 18 साल रखा गया है। अगर हम मैक्सिमम Age लिमिट की बात करें तो 27 साल तक रखा गया है, यानी 18 साल से लेकर 27 साल तक के सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम Age रिलैक्सेशन की बात करें तो Age रिलैक्सेशन भी आपको दिया जाएगा गवर्नमेंट के रूल के अकॉर्डिंग। अगर हम ओबीसी कैंडिडेट की बात करें तो ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 साल और एससी एसटी कैंडिडेट के लिए 5 साल की छूट दी जा सकती है। अगर हम सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें एसएसबी नई भर्ती 2023 के लिए तो सबसे पहले हमें रिटन एग्जाम देना है, उसके बाद हमें फिजिकल टेस्ट यानी पीईटी पीएमटी हमें देना है, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हमारा किया जाएगा, उसके बाद मेडिकल एग्जामिनेशन हमें देना है, उसके बाद हमारा फाइनल मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा। अगर हम एसएसबी नई भर्ती 2023 एजुकेशन एंड क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आपने इंडिया के किसी भी बोर्ड से 10वीं या 12वीं डिप्लोमा की है तो ही आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम सैलरी और पे स्केल की बात करें तो हमारा सैलरी पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक रखी गई है। अगर हम अगर आप भी इस फॉर्म के लिए आवेदन करने करना चाहते हैं तो मैंने इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया है। आप इस वाले लिंक पर विजिट करके आप ऑफिशियल साइट पर जा पाएंगे। अगर आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इस वाले लिंक पे क्लिक करके यहाँ से आप अपना नोटिफिकेशन डाउनलोड कर पाएंगे। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इस वाले अप्लाई वाले लिंक पे क्लिक करके आप यहाँ से अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए हम फटाफट से दूसरी वैकेंसी की बात कर लेते हैं। हमारी दूसरी वैकेंसी बीपीएससी टीचर के लिए भर्ती निकाली गई है। अगर हम ऑर्गेनाइजेशन नेम की बात करें तो हमारा organisation name Bihar police service Bihar public service commission यानी बीपीएससी की तरफ से भर्ती निकाली गई है। अगर हम पोस्ट नेम की बात करें तो हमारा post name स्कूल टीचर के लिए भर्ती निकाली गई है। अगर हम वैकेंसीज़ की बात करें तो हमारा टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ पदों के लिए भर्ती होने वाली है। अगर हम कैटेगरी की बात करें तो हमारा कैटेगरी गवर्नमेंट जॉब होने वाला है। अगर हम लो-, जॉब लोकेशन की बात करें तो हमारा जॉब लोकेशन बिहार रखा गया है। अगर हम ऑनलाइन अप्लाई डेट की बात करें तो हमारा स्टार्टिंग डेट जून पंद्रह दो हज़ार तेईस रखा गया है, यानी पंद्रह जून दो हज़ार तेईस से स्टार्ट कर दिया जाएगा। अगर हम लास्ट डेट की बात करें तो हमारा लास्ट डेट जुलाई बारह दो हज़ार तेईस यानी बारह जुलाई दो हज़ार तेईस को हमारा लास्ट डेट रखा गया है। अगर हम BPSC teacher recruitment 2023 age limit की बात करें तो हमारा मिनिमम Age 18 साल रखा गया है। अगर हम मैक्सिमम Age लिमिट की बात करें तो मैक्सिमम Age लिमिट हमारा सैंतीस साल रखा गया है, यानी 18 साल से लेकर सैंतीस साल तक के सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम BPSC new recruitment 2023 education and qualification की अगर हम बात करें तो प्राइमरी टीचर क्लास वन से फाइव के लिए अगर आपने इंडिया के किसी भी बोर्ड से बारहवीं plus B E D, B E D, B E L E D plus C T E T, B T E T की है तो ही आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम सेकेंडरी टीचर क्लास नाइन से क्लास टेन की बात करें तो अगर आपने ग्रेजुएट प्लस बी ई डी की है तो ही आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम post graduate teacher class eleven twelve की बात करें तो उसके लिए अगर आपने पीजी प्लस बीईडी की है तो ही आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर आप बीपीएससी के फॉर्म के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो मैंने इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया है। और भी कोई इसकी नई अपडेट आती है तो मैं इसकी जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।